हेलो जय हिंद दोस्तों, मैं राहुल सिंह, Rahul WiFi Study में आपका बहुत बहुत स्वागत और अभिनंदन करता हूं। मित्रों, उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग जूनियर असिस्टेंट एग्जाम 2019 जैसा कि आप लोग जानते हैं 24 दिसंबर को प्रस्तावित है 2019 को। अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने लगभग तैयारियां भी पूरी कर चुकी है। जी हाँ, जो सूचना आज प्राप्त हो रही है कि अधीनस्थ सेवा चयन आयोग ने पूरी तैयारी कर चुका है और लगभग आपका जो है 16 जिलों में ये सेंटर बनाए जाएंगे, है ना, 16 जिलों में सेंटर बनाए जाएंगे आपकी इस परीक्षा के लिए, क्योंकि दो पारियों में आपकी परीक्षा आयोजित की जाएगी और लगभग सवा पाँच लाख से ज़्यादा यानी लगभग पाँच लाख पैंतीस हज़ार बच्चे इस परीक्षा में उपस्थित होने की संभावना भी जताई जा रही है। तो अब ये बड़ी खबर है मित्रों। अब, अब हम पढ़ेंगे प्रैक्टिस सेट के संबंध में। आज हम सामान्य जानकारी से प्रैक्टिस सेट लेकर के आपके समझ आ चुके हैं। पिछले दो से तीन दिनों में हम आपको प्रैक्टिस सेट अवेलेबल नहीं करवा पा रहे थे, कुछ निजी कारण था, लेकिन अब लगातार फिर से हम कंटिन्यू कर रहे हैं आज से सामान्य जानकारी को लेकर के, और आपके एग्जाम के तिथि के तक हम आपको प्रोवाइड करते रहेंगे प्रैक्टिस सेट सामान्य जानकारी से। तो मित्रों, जैसा कि आप लोग जानते हैं, किसी परीक्षा भी मैंने आपको लगातार बताते आ रहा हूं कि अब, अब आपके आज हो चुके हैं नौ तारीख, है ना, नौ नवंबर, यानी दस तीन तेरह एक चौदह दिन, है ना। तो मात्र आपके पास चौदह दिन, एक दिन आपको सेटलमेंट आपके सेंटर अगर दूर कहीं पड़ गए तो उसको आने जाने में तो मात्र आपके पास तेरह दिन बचे हैं, और इन तेरह दिन में आपको जो है प्रैक्टिस जितना आप कर पाएंगे आपके लिए उतना ज़्यादा बेहतर हो पाएगा। तो मित्रों चलिए अब हम ज़्यादा बातों को नहीं करेंगे, अब हम सीधे बढ़ते हैं प्रैक्टिस सेट की तरफ। चैनल पर अगर आप नए हैं, जी हाँ, चैनल पर अगर आप पहली बार विजिट किए हैं तो चैनल को जरूर सब्सक्राइब कर लें, साथ में बेल आइकॉन की घंटी भी प्रेस कर लें, ताकि उत्तर प्रदेश अधीनस्थ सेवा चयन आयोग की पल पल की खबर और लगातार practice set junior assistant exam दो हज़ार उन्नीस को Rahul WiFi Study channel के माध्यम से आप तक सीधे आपके मोबाइल हैंडसेट पर पहुंचाई जा सके। तो चलिए बढ़ते हैं, लेते हैं एक एक क्वेश्चन का पूरा पूरा जवाब हम और आप मिलकर के सामान्य जानकारी के जो भी आपके एग्जाम के दृष्टिकोण से, जी हाँ, बेहद ही इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। तो बढ़ते हैं, लेते हैं क्वेश्चन का एक एक जवाब हम और आप मिलकर के। तो पहला क्वेश्चन आपके स्क्रीन पर आ चुका है सामान्य जारी से, सामान्य जानकारी से, जी हाँ, कि गांधी इरविन संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे, है ना। गांधी, महात्मा गांधी और इरविन के बीच संधि पर हस्ताक्षर कब किए गए थे यह आपको बताना है। तो चार ऑप्शन आपके स्क्रीन पर है, आप देख सकते हैं, 1930, 1931 या 1928 या फिर 1935, है ना। तो चार ऑप्शन आपके समक्ष है, आपको बताना है। तो जीएस है, आता है तो आता है, नहीं आता है तो आपके लिए कठिन है, जैसा कि आपको पता होना चाहिए। तो कोई क्या होगा, गांधी इरविन संधि पर हस्ताक्षर कब हुए थे? 1931 में। जी हाँ, 1931 में महात्मा गांधी और इरविन के बीच संधि पर हस्ताक्षर किए गए थे, है ना।
ये थे पहला QUESTION आज का। अब दूसरा QUESTION की तरफ बढ़ते हैं हम लोग, देख लेते हैं सेकंड QUESTION कौन है आज के इस वीडियो का। सामान्य जानकारी से, भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की सर्वप्रथम किस मुसलमान ने अध्यक्षता, अध्यक्षता की थी? आपके लगातार परीक्षाओं में पूछा जाता है प्रथम पादरी कौन है, प्रथम मुस्लिम कौन है, है ना। तो प्रथम जो है, जो है आपका इंग्लिश मैन कौन था जो इसको कांग्रेस की राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की अध्यक्षता किया था। तो आपको इन सब चीज़ों के बारे में याद करते जाना, जाना जरूरी है। तो प्रथम अगर QUESTION की बात कर लें, प्रथम राष्ट्रीय कांग्रेस अधिवेशन की सर्वप्रथम जो है मुसलमान ने जो अध्यक्षता की थी वो थे बदरुद्दीन तैयब जी, है ना। ऑप्शन सी बदरुद्दीन तैयब जी। अगर बात किया जाए प्रथम शिक्षा मंत्री कौन था, मौलाना अबुल कलाम आज़ाद थे, है ना, आपको ये पता होना चाहिए। सैयद अली खान, जैसा कि आप लोग जानते हैं सर सैयद ने A M U Aligarh Muslim university की जो स्थापना किया था इन्होंने। तो बढ़ते हैं तीसरे QUESTION की तरफ। तो आप बिल्कुल ये पैटर्न जो चल रहा है मित्रों, ये बिल्कुल आपके एग्जाम के हूबहू जो है जिस तरीके से आपके पेपर आएंगे उसी पैटर्न पर ये जो QUESTION है, तो आप इस पर ध्यान देना जरूरी समझें, है ना। और वीडियो को लाइक करते चले और इसको शेयर भी कर दीजिएगा आपके जितने भी व्हाट्सएप फेसबुक ग्रुप है। अब देख सकते हैं अगला QUESTION, daughter of the east नामक प्रसिद्ध पुस्तक की लेखिका कौन है, है ना। डॉटर ऑफ द ईस्ट जैसा कि आप लोग जानते हैं पाकिस्तान की पूर्व प्रधानमंत्री यानी पाकिस्तान की प्रथम महिला प्रधानमंत्री जो थी बेनजीर भुट्टो, बेनजीर भुट्टो को डॉटर ऑफ द ईस्ट के नाम से कॉल किया जाता है। जैसा कि आप लोग जानते हैं एक दुर्घटना में उनका जो है मृत्यु हो चुका था और इनकी पार्टी आज भी जो है पाकिस्तान में एक मुख्य विपक्षी के रूप में जो है, जो है, संसद में अपने जो है, जो है जवाब रखती है। तो डॉटर ऑफ द ईस्ट की अगर बात किया जाए, जो पुस्तक है उसकी जो लेखक हैं ये आपको बताना है, जो QUESTION है तो उसकी लेखक भी कौन है, वो है बेनजीर भुट्टो ही, है ना, बेनजीर भुट्टो। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। बाजार विनियमन, है ना, बाजार विनियमन प्रणाली कब आरंभ की गई थी? बाजार विनियमन लेन देन, तो बाजार विनियमन जो आपकी प्रणाली है शुरुआत की गई थी वो कब की गई थी वो आपको बताना है। तो किसके द्वारा शुरू की गई थी ये, ये आपको बताना है। वो शुरू किया गया था इल्तुतमिश के द्वारा, है ना, इल्तुतमिश के द्वारा शुरू किया गया था। मोहम्मद बिन <coughs> तुगलक जो आपका था वो अर्थशास्त्री था, है ना। अब आगे देख लेते हैं इल्तुतमिश द्वारा, तो यानी option number B is the right answer. अब देख लेते हैं अगला QUESTION, एक जीबी के बराबर कितने केबी होते हैं, है ना। गीगाबाइट, एक गीगाबाइट के बराबर कितना किलोबाइट होता है ये आपको बताना है। तो जैसा कि आप लोग जानते हैं एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर एक के बी होता है और एक हज़ार चौबीस के बी बराबर क्या होता है? एक जी बी होता है, है ना। तो ये आप लोग जरूर जानते होंगे, जे बी के बी, है ना। तो ये राइट आंसर क्या होगा? Option number A, option number A is the right answer इस QUESTION का, है ना। चलिए बढ़ते हैं अगले QUESTION की तरफ। अगला QUESTION देख लेते हैं। तो इसको आप सही भी कर सकते हैं, आप देख सकते हैं एक हज़ार चौबीस, है ना, एक हज़ार चौबीस एम बी बराबर एक के बी होता है, सॉरी एक हज़ार चौबीस के बी बराबर एक एम बी होता है। कितना? वन ट्वेंटी फोर। आप देख सकते हैं ये के बी बराबर होगा कितना? एक एम बी, है ना। और दस सौ चौबीस एम बी बराबर होता है एक जी बी, यानी ten twenty four into ten twenty four, एक हज़ार चौबीस इंटू एक हज़ार चौबीस दोनों मिला करके जो कितने होंगे? एक जी बी होगा। राइट आंसर होगा option number C is the, है ना। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। अगला QUESTION है आपके स्क्रीन पर देख सकते हैं, भारत का हिमाद्री स्टेशन स्थित है। भारत का हिमाद्री स्टेशन स्थित है, वो कहाँ पर स्थित है वो आपको बताना है। चार ऑप्शन है, आर्कटिक, अंटार्कटिका, पूर्वोत्तर हिमालय या फिर पश्चिमोत्तर हिमालय में। तो कहाँ पर ये भारत का हिमाद्री स्टेशन कहाँ पर है? वो स्थित है आर्कटिक में, है ना, आर्कटिक में। Option number A is the right answer. अगला QUESTION, भारत निर्वाचन क्षेत्र वाला, है ना, भारत निर्वाचन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य है। भारत निर्वाचन क्षेत्र वाला भारतीय राज्य है, ये आपको बताना है। तो क्या है? उत्तर प्रदेश, है ना, अपना प्रदेश उत्तर प्रदेश। अगला QUESTION, भारत के संविधान को अपनाए जाने के बाद पहला संशोधन कब किया गया था? जैसा कि आप लोग जानते हैं लगातार संशोधन हो रहा है और आज नागरिकता बिल संशोधन भी हमारी संसद में प्रस्तुत किया गया है और ये भी पास हो चुका है, है ना। इसके पक्ष में लगभग 82 के या 84 के आसपास जो है विपक्ष में पड़े हैं और लगभग 284 या फिर कुछ ऐसे ही जो है इसके पक्ष में पड़े हैं। यानी जो नागरिकता संशोधन बिल है वो आपका सिटीजनशिप जो बिल है वो आपकी जो है पारित हो चुकी है और प्रस्ताव भी इसका स्वीकार कर लिया गया है। तो इसी प्रकार से जो है लगातार जो संशोधन हमारे संविधान में हो रहे हैं, तो लेकिन इसकी शुरुआत कब की गई थी ये आपको बताना है। तो भारत के संविधान को अपनाए जाने के बाद पहली बार जब आपका संशोधन किया गया था आपके संविधान में, वो किया गया था, कब किया गया था ये आपको बताना है। तो ये जब किया गया था कब किया गया था? 1951 में, 1951 में। कब? 1951 में। अगला QUESTION, निम्नलिखित में से किसने विभिन्न विषयों में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है? निम्नलिखित में से किसने विभिन्न विषयों में दो नोबेल पुरस्कार प्राप्त किया है ये आपको बताना है।
तो कौन? जी हाँ, मैडम क्यूरी ने, है ना, option number A madam Curie ने। अब इस साल का जितने भी नोबेल पुरस्कार जो लोग प्राप्त किए हैं, इसमें सबसे महत्वपूर्ण एक भारतीय का भी नाम है जो अर्थशास्त्र के क्षेत्र में प्राप्त किए हैं। उनके पति और पत्नी दोनों लोगों ने प्राप्त किए हैं नोबेल पुरस्कार अर्थशास्त्र के क्षेत्र में। उनका नाम आपको जानना बेहद जरूरी है। और शांति के क्षेत्र में जो, जो है राष्ट्रपति पाए हैं, उनका भी नाम आपको जानना बेहद आवश्यक है। यानी जो नोबेल पुरस्कार पाए हुए हैं, आप निश्चित प्रकार से ये डन है मामला कि इससे QUESTION आपके बनने वाले हैं, तो आपके जो 2019 नोबेल पुरस्कार है उसको भी तैयार करना बेहद जरूरी है। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। सांसद निधि, सांसद निधि की वर्तमान राशि क्या है ये आपको बताना है। तो सांसद निधि की जो वर्तमान राशि है वो पूरे साल का, उनके पूरे साल का जो है वो 5 करोड़ है। अगर बात किया जाए तो वो पूरे प-, 5 साल का लगभग 25 करोड़, तो यानी इसका राइट आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी is 5 crore, है ना। अगला QUESTION, उत्तर प्रदेश के किस मंडल को विश्व के उत्कृष्ट कालीन उद्योगों का केंद्र माना जाता है? उत्तर प्रदेश के किस मंडल को विश्व के उत्कृष्ट कालीन उद्योगों का केंद्र माना जाता है? तो किसको? जी हाँ, मिर्जापुर, है ना। मिर्जापुर, मिर्जापुर में जैसा कि आप लोग जानते हैं चंदौली, भदोही ऐसे कुछ प्रमुख जिले आते हैं जिसको कालीन उद्योग के लिए उत्तर प्रदेश के एक उत्कृष्ट केंद्र माना जाता है। अगला QUESTION बेहद ही इंपॉर्टेंट, आपके कई बार आपके परीक्षा में पूछा गया था। और सबसे बड़ी चीज़ 2016 जूनियर असिस्टेंट, जूनियर असिस्टेंट एग्जाम जो आपका ऑलमोस्ट 5000 से ज़्यादा भर्तियां आई हुई थी और आपका एग्जाम भी अप्रैल माह 2016 में आयोजित हुआ था, उसमें ये QUESTION आपसे पूछा गया था कि घूमर लोक नृत्य है, अब ये कहाँ का है, किस प्रदेश का है, ये आपको बताना है। तो घूमर लोक नृत्य है वो आपके कहाँ का है? राजस्थान, है ना, राजस्थान का है। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। ताजमहल को किसके प्रभाव में खतरा है? ताजमहल को किसके प्रभाव में खतरा है? तो किसके? सल्फर डाइऑक्साइड यानी S O T, S O T, option number D right answer. अगला QUESTION, उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएँ अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती हैं? उत्तर प्रदेश राज्य की सीमाएँ अन्य कितने राज्यों को स्पर्श करती हैं ये आपको बताना है। तो कितने राज्यों को स्पर्श करती हैं? वो है 8।
अगर बात कर लिया जाए तो कौन कौन से? बिहार, छत्तीसगढ़, झारखंड, दिल्ली, हरियाणा यानी पाँच हो चुके हैं, उत्तराखंड छः, उसके बाद हिमाचल प्रदेश सात और एक और राज्य है जो इसके संपर्क में है, इससे जो सटा हुआ है। एक और जो राज्य है वो आपका है मध्य प्रदेश, है ना? टोटल आठ हो चुके हैं। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। ग्लेशियर एक्सप्रेस निम्नलिखित में से किस देश की प्रसिद्ध रेलगाड़ी है? है ना? ग्लेशियर एक्सप्रेस निम्नलिखित में से किस प्रदेश की, सॉरी, किस देश की प्रसिद्ध रेलगाड़ी है, ये आपको बताना है। तो कहाँ का ये? स्विट्जरलैंड, है ना? स्विट्जरलैंड की, स्विट्जरलैंड की ये महत्वपूर्ण ट्रेन है, कौन सी? Glacier express. अगला QUESTION अगर देख लिया जाए कौन सा है आपके लिए, तो अगला QUESTION की तरफ हम लोग बढ़ते हैं, देखते हैं बिनसर का जंगल, बिनसर का जंगल भारत के किस प्रदेश अथवा केंद्र शासित क्षेत्र में अवस्थित है, है ना? बिनसर का जंगल कहाँ पर स्थित है ये आपको बताना है। तो बिनसर का जंगल आपका कहाँ पर ये? उत्तराखंड, है ना? उत्तराखंड की राजधानी देहरादून, लेकिन प्रस्तावित क्या है वो आपकी प्रस्तावित कौन सी है? नैनीताल, है ना? अगला QUESTION, निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? निम्नलिखित में से किसे भारत का तोता कहा जाता है? तो किसे? अमीर खुसरो को। गजल गायकी, ख्याल गायकी, तबला जैसे याद वाद्य यंत्रों के जो जनक कौन है, जिन्होंने इसकी जो है खो, जो कहा जाए जो इसको शुरुआत की वो अमीर खुसरो ही हैं और इन्हें भारत का तोता के जो है संज्ञा भी दी गई है, है ना? अगला QUESTION, निम्नलिखित में से किस देश ने पूर्वी सागर में कम दूरी तक मार करने वाली कई मिसाइलों का प्रक्षेपण किया है? निम्नलिखित में से किस देश ने पूर्वी सागर में कम दूरी तक मार करने वाली कई मिसाइलों का प्रशिक्षण प्रक्षेपण किया है? तो कौन सा देश है वो? उत्तर कोरिया, है ना? उत्तर कोरिया। और उत्तर कोरिया की राजधानी जैसा जानते हैं प्योंगयांग है, है ना? अगला QUESTION, विश्व का कौन सा ऐसा पहला देश है जिसमें हाल ही में जलवायु आपातकाल लागू किया गया है? विश्व का प्रथम देश जहां पर हाल ही में जलवायु आपातकाल लागू किया गया है, तो कौन से देश में? ब्रिटेन, है ना? Britain. Option number B current का QUESTION है, इसको आपको रीड करते चलना है। आगे देख लेते हैं QUESTION. अगला QUESTION देख सकते हैं आप यहाँ से, है ना। यहाँ से देख सकते हैं, हाल ही में उच्चतम न्यायालय ने वीवीपैट, है ना, वीवीपैट मामले पर कितने विपक्षी दलों की याचिका को खारिज कर दिया, है ना। हाल ही में माननीय सुप्रीम कोर्ट ने वीवीपैट मामले पर कितने विपक्षी दलों की याचिका को जो है खारिज कर दिया। करंट का QUESTION है, तो ध्यान देते चलना भी इसको जरूरी है। यानी पूरी तरीके से आपको हम इस तरीके से तैयार करना चाहते हैं कि आपका एग्ज़ाम जो है बेहद ही आपके लिए सुखद हो, रिजल्ट भी उसका अच्छा हो। तो कितने दलों का? 21, 21, है ना। अगला QUESTION, उच्चतम न्यायालय में मूल अधिकार क्षेत्र शामिल हैं। उच्चतम न्यायालय में मूल अधिकार क्षेत्र शामिल हैं तो कौन सी? भारतीय संघ की विभिन्न इकाइयों के बीच विवाद। जो मूल अधिकार क्षेत्र शामिल है वह है भारतीय संघ की विभिन्न इकाइयों के बीच विवाद। अगला QUESTION, पहला गैर अमेरिकी, है ना, जो अमेरिका से नहीं है, Time person of the year कौन था? पहला गैर अमेरिकी Time person of the year कौन था? तो कौन था वो? जी हाँ, राष्ट्रपिता Mahatma Gandhi. Option number B is the right answer. अगला QUESTION, मालवा क्षेत्र सबसे महत्वपूर्ण शहर है। मालवा क्षेत्र में सबसे महत्वपूर्ण शहर है तो कौन सा है? जैसा कि जानते हैं ये मध्य प्रदेश में है, लेकिन वो किस क्षेत्र में है, किस जिलों में है, सटता सटा हुआ है, ये आपको बताना है। तो मालवा क्षेत्र जो आपका है वो उज्जैन और इंदौर है ना, उज्जैन और इंदौर, इंदौर क्षेत्र से इसका महत्वपूर्ण शहर है, है ना, मालवा क्षेत्र का। अगला QUESTION, किसने अभिज्ञान शकुंतलम, कुमार संभव एवं रघुवंशम जैसी प्रसिद्ध नाटक लिखे थे? तो किसने लिखा था? कालिदास ने, है ना, कालिदास ने। अगला QUESTION, शारदा नदी उत्तर प्रदेश के उत्तरी मैदानों में निर्गम होती है। मैदानों में प्रवेश करने से पहले शारदा किस नाम से जानी जाती है? है ना, तो शारदा उस समय जो जानी जाती है किस नाम से? Kali. Option C is the right answer. किस नदी से? जो शारदा किस नदी के नाम से जानी जाती है जब मैदानों में प्रवेश करती है, प्रवेश करने से पहले तो काली नाम से, और जब मैदानों में घुसती है, प्रवेश करती है तो उसे हम शारदा नदी के नाम से जानते हैं। अगला QUESTION, यहाँ से है। राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्नलिखित में से कौन से शब्द अंकित हैं? राष्ट्रीय प्रतीक पर निम्नलिखित में से कौन से शब्द अंकित हैं? तो कौन से? सत्यमेव जयते, यानी सत्य की हमेशा विजय होती है, सत्यमेव जयते। अगला QUESTION, सन उन्नीस सौ तिरासी में जिस राष्ट्रीय पार्क को टाइगर रिजर्व घोषित किया गया था वह राष्ट्रीय पार्क है, राष्ट्रीय पार्क है। तो कौन सा था वो? पेंच, है ना, पेंच राष्ट्रीय पार्क था वो। अगला QUESTION, भारतीय थल सेना के प्रमुख वर्तमान में कौन है? तो कौन है? जनरल बिपिन रावत। अगला QUESTION, विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी है। विंध्याचल श्रेणी में सबसे ऊंची चोटी है तो कौन सी है वो? गुडबिल चोटी। कौन सी? गुडबिल चोटी, यानी ऑप्शन नंबर डी, है ना। भारतीय रिजर्व बैंक की स्थापना कब हुई थी? आरबीआई की, रिजर्व बैंक ऑफ इंडिया की एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था, ये आपको बताना है। तो एस्टेब्लिशमेंट कब हुआ था? उन्नीस सौ पैंतीस में, है ना। और राष्ट्रीयकरण इसका कब हुआ था? सन उन्नीस सौ उनचास में। अगला QUESTION, मानव अधिकार दिवस कब मनाया जाता है? तो कल ही आपका मानवाधिकार दिवस मनाया जाएगा, ह्यूमन राइट्स डे मनाया जाएगा, है ना। यूएन के द्वारा ये मनाया जाता है और ये मनाया जाएगा आपका कल दस दिसंबर को, है ना। अगला QUESTION, वंदे मातरम इनके द्वारा लिखा गया था। तो वंदे मातरम किसके द्वारा लिखा गया था? बंकिम चंद्र चटर्जी जी के द्वारा, है ना। और जनगण मन आपको पता होना चाहिए रविन्द्रनाथ टैगोर के द्वारा। और साथ में रविन्द्रनाथ टैगोर ने एक देश की और राष्ट्रगीत को, राष्ट्रगान को लिखा है। कौन सी देश की? बांग्लादेश की, बांग्ला आमरों को, है ना। अगला QUESTION, होम रूल लीग की स्थापना किसके द्वारा की गई थी? होम रूल लीग की स्थापना किनके द्वारा की गई थी, ये आपको बताना है। तो किनके द्वारा की गई थी? एनी बेसेंट के द्वारा। किसके? एनी बेसेंट के द्वारा, है ना। अगला QUESTION, विश्वनाथन आनंद, विश्वनाथन आनंद प्रसिद्ध खिलाड़ी हैं और ये तमिलनाडु से हैं। तो <coughs> विश्वनाथन आनंद जो फेमस खिलाड़ी किसके? शतरंज के, है ना। अगला QUESTION देख लेते हैं। अगला QUESTION, निम्न में से कौन सी एक उच्च स्तरीय भाषा व्यावसायिक संक्रियाओं में उपयोग नहीं की जाती है? कंप्यूटर से कुछ QUESTION आपके पूछे जाएंगे तो उसे सम्मिलित करने की पूरी कोशिश की गई है इस वीडियो में, इस सेशन में। तो कौन सी उच्च स्तरीय भाषा है जो व्यावसायिक संक्रियाओं में उपयोग में नहीं की जाती, है ना?
तो कौन सी है वो? पास्कल, है ना। बाकी कोबाल, स्प्रेडशीट और सी ये प्रयोग किए जाते हैं बिजनेस संक्रियाओं में, है ना, पास्कल नहीं किया जाता। Right answer option number B. अगला QUESTION, हाल ही में किसे गोवा का मुख्यमंत्री बनाया गया है? तो हाल ही में गोवा का मुख्यमंत्री किसे बनाया गया है? जो मार्च दो हज़ार उन्नीस में बनाया गया है, मनोहर पर्रिकर जी के निधन पे, जो पूर्व रक्षा मंत्री थे और गोवा के वर्तमान मुख्यमंत्री थे, उनका निधन हो गया था और उनकी जगह पर बनाया गया है प्रमोद सावंत को। किसे? भारतीय जनता पार्टी के जो नेता थे वो प्रमोद सावंत जो है वर्तमान में गोवा के मुख्यमंत्री का कार्यभार संभाले हुए हैं, है ना। अगला QUESTION, उत्तर प्रदेश में निवास करने वाली जौनसारी जनजाति निम्नलिखित में से किन देवी देवताओं की पूजा करता है? तो किन देवी देवताओं की? दुर्गा को। जौनसारी जनजाति जो है दुर्गा माँ को जो है पूजा करता है। अगला QUESTION, लोकसभा हेतु उत्तर प्रदेश में निर्वाचित सांसद सदस्यों की कुल संख्या है, तो कितनी है वो? 18, है ना। 80 लोकसभा सीटें हैं उत्तर प्रदेश में, है ना। चलिए अगला QUESTION देख लेते हैं। निम्नलिखित में से किस राज्य में मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है? मैंग्रोव वन का सबसे अधिक क्षेत्र है, तो कहाँ पर है वो? पश्चिम बंगाल में, है ना। अगला QUESTION और इस सेशन का लास्ट QUESTION है कि बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी, है ना। बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? तो बाबर की मृत्यु कहाँ हुई थी? उत्तर प्रदेश के आगरा में, है ना। तो ये महत्वपूर्ण 40 QUESTION थे जो आपके जीएस सेक्शन से थे मित्रों, जो आपके एग्जाम के पॉइंट ऑफ व्यू से आपके लिए बेहद ही इंपॉर्टेंट हैं और इसी पैटर्न पर आपके एग्जाम में ही आएंगे, ऐसे ही QUESTION आएंगे, तो आपको इसको ज़रूरी है कि आपको उसको जो है ध्यान से पढ़ें और इस चीज़ों पर ध्यान दें, है ना। तो मित्रों ठीक है, वीडियो अगर अच्छा लगा तो वीडियो को लाइक करें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा इसे अपने फ्रेंड सर्किल में, चाहे आपको व्हाट्सएप से जुड़े हैं फ्रेंड्स, आपकी फेसबुक से जुड़े हैं, वहाँ भी आप इसको शेयर कर सकते हैं, है ना, बिना किसी फीस के। और चैनल को जरूर SUBSCRIBE कर लें अब आपको नेक्स्ट वीडियो की नोटिफिकेशन ताकि तुरंत प्राप्त हो सके, है ना। तो ठीक है, मिलते हैं हम नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट प्रैक्टिस सेट के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद, नमस्कार, जय हिंद, जय भारत।